नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको जो खबर बताने जा रहा हूं, समझ नहीं आ रहा कि ये अच्छी खबर है कि बुरी खबर है, क्योंकि इसके पॉजिटिव भी बहुत सारे हैं और निगेटिव भी बहुत सारे हैं। इसीलिए ध्यानपूर्वक खबर सुनने के बाद आप कमेंट करके बताइएगा कि क्या ये भारत के लिए फायदेमंद है या फिर नहीं। और हाँ, वीडियो के एंड तक बने रहिएगा क्योंकि हम ब्रिटेन पर भी थोड़ी सी चर्चा जरूर करेंगे। तो चलिए फटाफट वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, ये बात तो आप सभी लोग जानते ही हैं कि भारत का खजाना पिछले एक साल से लगातार गिरते चला जा रहा है। हर हफ्ते पांच से लेकर छह बिलियन डॉलर गिरता ही रहता है। हाँ, बीच में एक दो हफ्ता ऐसा आया जिसमें भारत का खजाना थोड़ा उठा, एक बिलियन दो बिलियन उठा, लेकिन फिर गिरता चला गया। और हालात ये रहे हैं कि पिछले बारह महीनों में हमें एक भी महीना ऐसा नहीं देखने को मिला जहां पर चारों हफ्तों में खजाना गिरना बंद हो गया हो, स्थिर हो गया हो या फिर बढ़ गया हो। ऐसे में भारत के खजाने के लिए ये साल बहुत ही बुरा गुजर रहा है। लेकिन इसके कारण भी आप जानते ही हैं, रूस यूक्रेन युद्ध, कच्चे तेल के बढ़ते दाम, दुनिया भर में आई महंगाई और दुनिया भर की जितनी भी करेंसी है उन सब का डॉलर के मुकाबले कमजोर पड़ना, ये एक बहुत बड़ा फैक्टर था। ऐसे में दुनिया भर के सभी देशों को अपनी करेंसी को मजबूत रखने के लिए अपना जो विदेशी मुद्रा भंडार है, फॉरेक्स रिजर्व है, उसे खाली करना ही पड़ा। इसमें भारत ही नहीं, चाहे आप चीन ले ले, जापान ले ले, सभी देशों का यही हाल है। लेकिन आज भारत के फॉरेक्स रिजर्व पर दो बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। पहली तो ये कि भारत का जो विदेशी मुद्रा भंडार अब से कुछ महीने पहले तक दुनिया में चौथे नंबर पर आता था, अब ये खिसक कर छठे स्थान पर चला गया है। हालांकि भारत की रैंकिंग भले गिर गई हो, लेकिन नुकसान हमें ज्यादा नहीं हुआ है। टॉप टेन में जितने भी देश हैं उनमें नुकसान सबसे ज्यादा दो देशों को हुआ है। पहला है जापान, जिनका विदेशी मुद्रा भंडार तिरालीस बिलियन डॉलर गिर चुका है सिर्फ एक महीने में। ये कितनी बड़ी रकम है? दरअसल रूस की तीनों सेनाओं का एक साल का टोटल बजट चालीस बिलियन होता है। जापान ने एक महीने में इतना लूज कर दिया है। पहले नंबर पर कौन है नुकसान में? स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड का जो विदेशी मुद्रा भंडार है एक महीने में सत्तावन बिलियन डॉलर गिर चुका है। जी हाँ, ये मैसिव फॉल है स्विट्जरलैंड के विदेशी मुद्रा भंडार में। वहीं बात करें भारत की, तो इस महीने का अपडेट हमारे विदेशी मुद्रा भंडार का भी आ चुका है। लेकिन अच्छी बात भी है, बुरी बात भी है। अच्छी बात तो ये है कि अब हमारा खजाना स्टेबल होता दिख रहा है। मतलब अब से एक डेढ़ महीना पहले तक हर हफ्ते हमारा खजाना चार से लेकर छह बिलियन डॉलर के बीच में गिरा करता था, लेकिन अब ये रफ्तार एक डेढ़ बिलियन पर आ चुकी है। पिछले हफ्ते हमारा खजाना एक बिलियन डॉलर ही गिरा है, जबकि आपको बता दूँ, इससे पिछले हफ़्ते हमारे खजाने में छह बिलियन का उछाल आया था। यानी कि भारत कहीं ना कहीं अब खजाने को धीरे धीरे स्टेबल करता दिख रहा है, वरना लग ऐसे रहा था कि इस साल के अंत तक हमारा खजाना 500 बिलियन से भी कहीं नीचे आ जाएगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि ये अभी भी 530 बिलियन का जो पूरा मार्क है उसे मेंटेन किए हुए है। हालाँकि ये अच्छी खबर है या बुरी खबर है, आप कमेंट में बताइएगा। अब चलते हैं दूसरी खबर पर। तो दोस्तों, मैंने अभी तक आपको ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था पर अपडेट नहीं दिया था, क्योंकि ऋषि सुनाक के आने के बाद मैं इंतजार कर रहा था कि देखते हैं कि ये क्या स्टेप लेते हैं, लेकिन वाकई में ही इन्होंने अच्छा काम किया है और इसके नतीजे हमें दिख भी रहे हैं। स्क्रीन पर आप देखिए, जो ब्रिटेन की मुद्रा है पौंड, वो धीरे धीरे डॉलर के मुकाबले अब गेन कर रही है, यानी कि मजबूत हो रही है। वरना स्थिति ये आ गई थी कि डॉलर और पौंड की वैल्यू लगभग बराबर हो चुकी थी। इतना ही नहीं, धीरे धीरे जो निवेशक थे वो अभी ब्रिटेन की तरफ वापस आ रहे हैं, यानी कि स्थिति नॉर्मलाइज हो रही है। लेकिन ऋषि सुनाक और उनकी टीम ने कह दिया है कि आने वाले 2023 के अंदर ब्रिटेन में आर्थिक मंदी आ सकती है, हम उसको लेकर कदम उठा रहे हैं, लेकिन देश की जनता भी तैयार रहे। और मेरे हिसाब से ये सही भी है। आप लोगों को साफ-साफ सच बोल दीजिए, इससे लोग तैयार हो जाते हैं पहले ही और स्थिति ज्यादा नहीं बिगड़ती। लेकिन अगर आप बात को टालते रहते हैं, घुमाते रहते हैं या झूठ बोलते रहते हैं और फिर लोगों को अचानक झटका लगता है, तब वो पैनिक करते हैं। और अच्छी बात यह है कि ऋषि सुनाक बहुत ही मैच्योर तरीके से कदम उठा रहे हैं और आने वाले समय में भी मैं आपको इनके काम पर अपडेट देता रहूंगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.